हेलो दोस्तों, आज मैं फिर आपके सामने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो के साथ आपके साथ हाजिर हूँ। present indefinite tense हम सबको मालूम है और उसके नियम हमको पता है, लेकिन उसके यूज़ कैसे करें, यूजेस यूज़ कैसे करें, इसमें बहुत सारे लोगों को कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं है। तो आज हम इसी पर चर्चा करेंगे कि इसको यूज़ कब करें और कहाँ करें। इसके बहुत सारे यूज़ होते हैं। मैं आप सभी से बोलना चाहता हूँ कि आप जो भी grammar का नियम सीखें उसको यूज़ कहाँ करना है, टेंस सीखें, कुछ भी सीखें, वॉइस सीखें, उसको यूज़ कहाँ पर करना है, कैसे करना है, वो ज़रूर सीखें। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। तो इसमें यदि आपसे बोलूँ कि ये जो present indefinite tense है, ऐसा होता है कि refer to an action और event that takes place habitually. कहाँ होता है? जो हैबिचुअली मतलब वो चीज़ बार बार होती है, हैबिचुअली होता है। यदि दूसरे तरीके से हम बोलें तो वो बोल सकते हैं कि हैबिट्स हो, कोई फैक्ट्स हो, या कि जनरल रियलिटीज़ हो, रिपीटेड एक्शन हो, या अनचेंजिंग सिचुएशन हो, इमोशंस एंड विशेस, इन चीज़ों पर हम यूज़ करते हैं। कहाँ कहाँ करते हैं? Habits, facts, general realities, repeated action या अनचेंजिंग सिचुएशन हो, इमोशंस हो, इच्छा हो। इसमें such uses are often accompanied by frequency adverbs. ये सब यूज कहाँ होता है? फ्रीक्वेंसी एडवर्ब्स पर। और जो एडवर्बियल फ्रेजेस हैं, है ना, जो आपकी फ्रीक्वेंसी को बताएं, वहाँ पर इसका यूज़ होता है। तो वो एडवर्बियल जो फ्रेजेस हैं ये हैं, कुछ हम देखते हैं, always, sometimes, often, usually, from time to time, rarely and never. ठीक है, ये जो है टाइम की फ्रीक्वेंसी को बताने वाले फ्रेजेस हैं। अब हम कुछ एग्जांपल देखते हैं जो रिपीटिंग नेचर के हैं, तो आपको समझ में आएगा कि हम यूज़ कहाँ पर कर सकते हैं। तो यदि हम एग्जाम्पल में देखें तो हम देख देखेंगे, पहला एग्जाम्पल है आपके सामने, पहला एग्जाम्पल दिख रहा होगा, आई ऑलवेज स्पीक english, मैं हमेशा अंग्रेजी बोलता हूँ। तो जो मैंने आपसे कहा रिपीटिंग नेचर का हो या हैबिट का हो। दूसरा, आई नेवर प्ले कार्ड्स, मैं कभी ताश नहीं खेलता। तीसरा, I walk to the park, मैं पार्क में वॉक करता हूँ। और तीसरा, ही राइट्स फॉर हॉबी, वह अपने शौक के लिए लिखता है। और अगला है सी अंडरस्टैंड्स फ्रेंच, वह फ्रेंच समझती है। ठीक है, तो ये सभी में आपने देखा, एक ट्रेंड देखा कि जो आपकी रिपीटिंग नेचर का है और जो एक जनरल फैक्ट्स है उसको ही हमने किया हुआ है। तो पहला यूज़ हो गया इसका, पहला यूज़। अब पहला यूज़ हो गया, पहला यूज़ मैंने आपसे क्या कहा कि पहला यूज़ हमने आपसे कहा कि पहला यूज़ जो है एक एक्शन और इवेंट जो हैबिचुअली होती है, है ना। पहला यूज़ हमने देखा था एक्शन और event that takes place habitually, जो आदतन होती है, जो बार बार होती है। तो हमने उसी पर यह जो है पांचों की ये एग्जाम्पल जो है उसी पर देखे। ठीक है, अब हम दूसरा जो है इसका प्रयोग देखते हैं कि दूसरा एक महत्वपूर्ण इसका प्रयोग है, ये दूसरा महत्वपूर्ण प्रयोग, दूसरा कि to refer to a present general state whether temporary, permanent और हैबिचुअल। एक जनरल स्टेट जो सामान्य कथन होते हैं, चाहे वो परमानेंट हो, हैबिचुअली हो या टेम्पररी हो। जैसे you are busy, I know what to do, मैं जानता हूँ कि मुझे क्या करना चाहिए, क्या करना है। A child needs its mother, एक बालक को उसकी माँ की आवश्यकता है। और आई लव यू, ये सभी में आपने क्या देखा है कि एक जनरल स्टेट, एक सामान्य परिस्थिति के बारे में बात करता है। ठीक है, आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। तो ये दूसरा महत्वपूर्ण यूज़ होता है। तो आप यूज़ करना सीखते जाइए कि कैसे हमको present indefinite की नॉलेज को यूज़ करना है स्पोकन english में, रिटन english में। ठीक है, अब हम अगला जो है इसका यूज़ देखते हैं। अगला एक महत्वपूर्ण यह है तीसरा यूज़ कि the simple present is also use to state facts. कोई फैक्ट है, कोई तथ्य है, उसको भी हमको बताने में हम present indefinite का यूज़ करते हैं। जैसे एक तथ्य है the earth revolves around the sun, कि सूर्य जो है, जो धरती, धरती सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। यह एक तथ्य है, यूनिवर्सल ट्रूथ है। ठीक है, दूसरा, a king beats a jack. एक जो किंग है, एक जो ये ताश में होता है, ताश का खेल आप सबको मालूम होगा कि ताश के खेल में एक जो किंग है, राजा जो है, गुलाम को मारता है। और यदि मैं एक तीसरा बोलूँ कि many Indians drink tea in the morning, कि बहुत सारे जो इंडियंस हैं वो सुबह जो है क्या करते हैं, चाय पीते हैं। तो ये सभी तथ्य हैं। ये यदि आपको जब भी कोई तथ्य आपको बताना है तो किसका यूज़ करेंगे आप, present indefinite. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमको यूज़ करना आना चाहिए कि कहाँ हम उसको यूज़ करते हैं। ठीक है, अब हम चौथा एक महत्वपूर्ण चीज़ देखते हैं। चौथा यूज़ है, चौथा यूज़ कि it can similarly be used when quoting someone's or something even if the words were spoken in the past. हम किसी के बारे में बता रहे हैं कि किसी ने ऐसा कहा था, किसी को कोट करना है, चाहे वो स्पोकन पास्ट में भी बताया हो या कि वर्तमान में बताया हो, किसी ने ऐसा पहले कहा था। जैसे मैरी सेज, मैरी बोलती है, क्या बोलती है, शी इज़ रेडी. ठीक है, उसने पहले कभी कहा था तो भी हम बोल सकते हैं मैरी सेज, उसके बाद को हम कोट करना कि ऐसा उसने बोला था। To refer to a single completed action as in recounting. ठीक है, और पांचवा यदि हम प्रयोग देखें, पांचवा, कि यदि सिंगल कंप्लीटेड एक्शन, एक कोई कंप्लीटेड एक्शन हो, उसको जो काम कंप्लीट हो गया हो और उसको recounting the events of the story, कोई कहानी है उसको हमको रिकाउंट करना है, फिर से बताना है, तो हम किस में कर सकते हैं, present tense में, हिस्टोरिकल प्रेजेंट जिसको बोल सकते हैं। और इसमें हम जो है कॉन्टेक्स्ट में न्यूज़पेपर्स की हेडलाइंस और न्यूज़पेपर की जो हेडलाइंस होती हैं वो प्रेजेंट परफेक्ट में ना होकर के किसमें होती हैं, present indefinite में होती हैं, वो प्रेजेंट परफेक्ट को रिप्लेस कर सकती हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा। एग्जाम्पल से आपको और अच्छे से समझ में आएगा इसी बात को कि जैसे हैमलेट, हैमलेट एक विलियम शेक्सपियर का बहुत ही फेमस नाटक है। उस प्ले में हैमलेट में एक कहानी होती है, तो उसमें ओफीलिया जो एक हीरोइन है वह उसमें धार में न स्ट्रीम में धार में पानी की धार में जो है डूब जाती है। ड्राउन्स मतलब डूब जाना। तो ये क्या है, हिस्टोरिकल पुरानी जो कहानी है उसको यहाँ पर हम अपने वर्ड्स में जब बताते हैं, दोबारा से जब बोलते हैं, रिकाउंट्स करते हैं, तो हम present indefinite tense का यूज़ करते हैं। दूसरा हमने इसमें आपको क्या बताया कि जो पुरानी न्यूज़ है, जो प्रेजेंट परफेक्ट में ना होकर के जो न्यूज़ पुरानी थी उसको हम present indefinite बताते हैं। जैसे forty years old wins gold medal, के चालीस साल के आदमी जो है गोल्ड मेडल जीतता है, ठीक है। तो ये प्रेजेंट परफेक्ट में ना करके हम present indefinite में यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो एक बार फिर से देखते हैं इसको हम कैसे यूज़ करते हैं। तो एक बार हम फिर से देखें तो हमको यह मिलता है कि एक सिंगल कंप्लीटेड एक्शन, ये कोई सिंगल कंप्लीटेड एक्शन हो या कि रिकाउंटिंग द इवेंट्स, कोई इवेंट्स हो, पुरानी घटना हो, उसको हमको बताना है, ठीक है। या हिस्टोरिकल प्रेजेंट, जो ऐतिहासिक कोई चीज़ है उसको हमको बताना है, तो हम प्रेजेंट में बोल सकते हैं। इसी संदर्भ में हम बोलें कि न्यूज़पेपर की जो हेडलाइंस हैं उसको भी हम इसमें यूज़ करते हैं, ठीक है। आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो अब हम अगला जो एक महत्वपूर्ण जो है पांचवा, पांचवा प्रयोग, चार प्रयोग हो गए, अब हम पांचवा प्रयोग देखते हैं कि पांचवा प्रयोग कैसे है। ये पांचवा नंबर का प्रयोग कि sometimes to refer to an arranged future events usually with a reference to time. जब टाइम दिया हो, जिसमें टाइम का ख्याल किया गया हो, टाइम रेफरेंस दिया गया हो, वहाँ पर हम कई बार जो है फ्यूचर की जो अरेंज्ड इवेंट हैं उस पर भी हम किसका यूज़ करते हैं, present indefinite का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो जैसे हम इसका एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल से आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। जैसे जहाँ पर भविष्य में टाइम का ख्याल जरूर दिया, टाइम दिया होगा, जैसे we leave for Berlin tomorrow at one P M, ये बात भविष्य की है लेकिन इसमें टाइम का फ्रेम दिया हुआ है, तो हम we leave मतलब present indefinite का यूज़ करते हैं। जब भविष्य में टाइम का फ्रेम वर्क दिया हो, ठीक है, तो we leave for Berlin tomorrow at one P M. दूसरा एग्जाम्पल हम देखेंगे, our holiday starts on the twentieth May, हमारा जो हॉलीडे है बीस मई से शुरू होता है, ठीक है। तो महत्वपूर्ण यह है कि आपने यदि फ्यूचर में टाइम का रेफरेंस है, डेट, देखिए दोनों में एक वन पी एम टाइम है और यहाँ पर डेट का दिया हुआ है, टाइम का रेफरेंस दिया हुआ है, तो हम किसमें यूज़ करेंगे, present indefinite, ठीक है। आ गया समझ में आपको? चलिए अब हम यदि छठवां एक महत्वपूर्ण, फिर से एक बहुत ही महत्वपूर्ण यूज़ है सिक्स नंबर, ये छठवां यूज़ present indefinite का। मैं आपसे फिर बोलता हूँ कि present indefinite सबसे यूजफुल टेंस है, सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। आपको कोई कमेंट्री है न्यूज़ इवेंट्स की, है ना, स्पोर्ट्स की, गेम की, किसी भी कमेंट्री है, उसमें भी बताने में present indefinite का यूज़ होता है। जैसे मैं यदि आपको बताऊं कि एक कोई इवेंट है, I chop the onions and add them to the mixture, है ना, आप सूप बना रहे हैं या कुछ बना रहे हैं, तो पहले मैं, मैं बोलता हूँ, तो अपने बारे में बताता हूँ कि मैं कैसे कर रहा हूँ, कि मैं ऑनियंस को, प्याज को काटता हूँ और उसको मिक्सचर में मिला देता हूँ, तो कोई इवेंट, कोई घटना हो, उसको कमेंट्री, क्रिकेट मैच की कमेंट्री, फुटबॉल मैच की कमेंट्री, किस पे भी हम बोल सकते हैं, तो present indefinite में बोलते हैं। दूसरा, जैसे क्रिकेट की कमेंट्री मैंने एग्जांपल लिया हुआ है कि Virat strikes the ball, ball and ball goes towards boundary line, है ना, कि विराट बॉल को मारता है, बॉल बाउंड्री लाइन से बाहर जाती है, ठीक है। यदि एक मैं एक और एग्जांपल लूँ, लूँ तो मैं आपको बोल सकता हूँ कि Ronaldo dribbles the ball and shoots, है ना। रोनाल्डो जो है dribbles the ball from defender, defender से बॉल को क्या करता है, ड्रिबल करता है और फिर बॉल को हिट करता है, मारता है। तो आपको भी ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। ये छठवां यूज़ भी आपको क्लियर हो गया, ठीक है। अब हम अगला जो है सातवां और एक महत्वपूर्ण जो है यूज़ फिर से करते हैं, seventh use, in describing events in some theoretical और planned situation that is under consideration, कि कोई जो है थ्योरेटिकल है कि प्लान्ड है, पहले से चीज़ है, जो प्लान है उसके बारे में यदि हमको बात करना है, है ना, उसकी मैं कंसिडरेशन में चल रहा है, उसके बारे में जो बात पहले से ही आगे के लिए तय की जा चुकी है, वहाँ पर भी हम present indefinite यूज करते हैं। जैसे according to the manager's new idea, manager के नए आइडिया के अनुसार I welcome the guest, present indefinite, I welcome the guest and you give the presentation, कि मैं गेस्ट का वो करूँगा, स्वागत करूँगा और आप जो है प्रेजेंटेशन देते हो। तो दोनों चीज़ों किसमें हमने कहा, present indefinite, ठीक है। आया समझ में आपको? चलिए तो अगला एक और हम देखते हैं, एक और महत्वपूर्ण चीज़ फिर से हम देखते हैं, और वो ये है कि बहुत सारी जो डिपेंडेंट जो है ये आठवां use, in many dependent clause referring to the future particularly conditional clause expressing place and time and many relative clause, है ना, कि आप जो है कंडीशनल क्लॉजेस, एक कंडीशन से दूसरा चीज़ अटैच हो, वहाँ पर भी हम इसका यूज़ करते हैं। जैसे if if he finds your sweets, यदि वह आपका स्वीट्स पाता है, ही विल ईट देम, वह उनको खा जाएगा, खा लेगा, है ना। तो ये जो कंडीशनल क्लॉज है, तो पहला पोर्शन क्या है, एक पोर्शन जो है present indefinite में होगा, दूसरा पोर्शन जो है फ्यूचर इंडिफिनिट में होगा, ठीक है। If he finds your sweets he will eat them. दूसरा, we will report as soon as we receive any information, हम ये पहला पार्ट इसमें फ्यूचर इंडिफिनिट है और दूसरा part present indefinite, we receive an information. समझ में आ गया आपको, ठीक है। अब हम अगला पोर्शन फिर से देखते हैं, ये आठ हो गया। यदि हम नाइन्थ जो है करें कि simple present जो है हम किसमें यूज़ करते हैं, जीरो कंडीशनल में। Also using zero conditional sentences both parts of the sentences, दोनों पार्ट्स में, सेंटेंस के जो दो पार्ट्स हैं, जो भी कंडीशनल होते हैं, कंडीशनल के दो पार्ट्स होते हैं, है ना। तो जैसे आपने पहले एग्जांपल में हमने आपको क्या बताया था कि इसमें एक, एक पार्ट present indefinite का है, दूसरा पार्ट फ्यूचर इंडिफिनिट का है। लेकिन जब जीरो कंडीशन होता है तो दोनों पार्ट्स में हम present indefinite का यूज़ करते हैं। जैसे ice melts if you heat it, है ना, आइस जो है पिघल जाता है यदि आप उसको हीट करते हैं, ठीक है। प्लांट्स डाई, प्लांट्स जो है मर जाता है if they don't get enough water, यदि वह पर्याप्त पानी नहीं पाते हैं।
ठीक है, आई होप कि आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। और लास्ट में अब वीडियो के हम अंत में आ चुके हैं। लास्ट में यदि मैं आपसे कहूँ आखिरी एक जो महत्वपूर्ण फिर से यूज़, दसवां यूज़, कि जो बहुत सारे जो स्थितियाँ ऐसी होती हैं सर्टेन सिचुएशन कि temporal adverbial clause rather than present progressive, कि हम जो है टेम्पोरल एडवर्बियल क्लॉज यूज़ करते हैं प्रेजेंट जो है प्रोग्रेसिव ना यूज़ करके। We can see the light improving as we speak, है ना, कि हम देख सकते हैं कि लाइट जो है बेहतर हो रही है जैसे हम बोलते जाते हैं, जैसे हम बोलते जाते हैं तो लाइट जो है बेहतर होती जाती है। We can see the light improving as we speak, है ना, ठीक है, तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा। और लास्ट में देखें कि in colloquial English it is common to use can see, can hear for the present tense of see, hear etcetera. कि बोलचाल की भाषा में क्या होता है कॉलोक्वियल, यदि आपको ये वर्ड मिला कॉलोक्वियल, कॉलोक्वियल मतलब क्या होता है बोलचाल, क्या होता है बोलचाल, ये एक बहुत ही अच्छा वर्ड है कॉलोक्वियल मतलब बोलचाल। बोलचाल english में हम क्या करते हैं कि कैन सी, कैन हियर हम जो है present tense में कर सक करते हैं, जहाँ पर हम बोलते हैं कि हियर, हियर ना बोलकर हम बोलते हैं कैन हियर बोलचाल की भाषा में, है ना। तो ये दस महत्वपूर्ण यूज़ हैं जो हमने present indefinite के सीखे और हमने एग्जाम्पल के साथ देखा। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा, समझ में आया, तो आप इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और एक बात ज़रूर बताएं कि आपको सबसे अच्छा इसका यूज़ कौन सा पोर्शन का लगा, सबसे बढ़िया यूज़ क्या लगा, क्रिकेट कमेंट्री मैच का लगा, कंडीशनल का लगा, किसका लगा, जो भी लगा आप उसको कमेंट करके ज़रूर बताएं, है ना। ठीक है, thank you so much for watching this video, good luck.